पूर्व मंत्री वीरेंद्र कंवर ने ऊना जिला मुख्यालय पर स्थित bjp कार्यालय दीप कमल में पत्रकार वार्ता को संबोधित करते हुए प्रदेश में congress सरकार पर जमकर निशाना साधा। वीरेंद्र कंवर ने कहा कि जब से प्रदेश में congress की सरकार सत्ता में आई है, तब से Himachal में कानून व्यवस्था पूरी तरह से चरमरा गई। उन्होंने कहा कि आए दिन हत्याएं, चोरी और गोली चलने की घटनाओं से पूरा प्रदेश सहम उठा है। वहीं उन्होंने प्रदेश में बढ़ रही नशे के मामलों पर भी चिंता व्यक्त की है।
Himachal pradesh के अंदर जब से सत्ता परिवर्तन हुआ है और congress की सरकार बनी है, लगातार कानून व्यवस्था की स्थिति जो है वो दयनीय होती जा रही है। जहां पूरे प्रदेश के अंदर मादक द्रव्यों का सेवन, चोरी, हत्या और महिलाओं के ऊपर जो है वो दिन प्रतिदिन जो है वो अपराध बढ़ते जा रहे हैं। और आज जो स्थिति जो प्रदेश की बनती जा रही है धीरे धीरे सरकार नाम की कोई चीज़ जो है वो प्रदेश के अंदर नहीं लग रही है। ऐसा लगता है कि मानो कि प्रदेश के अंदर जो है वो जंगल राज जो है वो बनता जा रहा है।